वैसे तो हमारे देश में बहुत सारे विदेशी यात्री आए और उन्होंने अपने कई ग्रंथ लिखे, जिनमें से सबसे प्रमुख स्थान माना जाता है फाहियान का, हुएनसोंग का, अलबरूनी का। देखिए, आज मैं इस वीडियो में आप सबको पढ़ाने वाला हूं अलबरूनी के बारे में। अलबरूनी का एक ग्रंथ है जिसे तहकीक ए हिंद के नाम से जाना जाता है। तो आज मैं आप सबको अलबरूनी और उनके तहकीक ए हिंद ग्रंथ के बारे में इस वीडियो में पढ़ाने वाला हूं। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देखें ताकि ये आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं और पढ़ते हैं तहकीक ए हिंद और अलबरूनी के बारे में। यह है सूचना, तो इसे आप जरूर पढ़ें। अलबरूनी का इतिहास। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे अलबरूनी के इतिहास से। अलबरूनी का जन्म 5 या 15 सितंबर 973 ईस्वी को आधुनिक उज्बेकिस्तान के वरुनी में हुआ था। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर थोड़ा समझा देता हूँ। देखिए, कहीं-कहीं इतिहासकारों ने इनका जो जन्म है वो 5 सितंबर लिखा है, तो कहीं-कहीं लिखा है 15 सितंबर, लेकिन ज्यादातर जो इतिहासकार हैं वो 5 सितंबर को समर्थन कर रहे हैं। लेकिन मैंने यहाँ पर दोनों को लिख दिया है। तो 5 या फिर 15 सितंबर 973 ईस्वी को आधुनिक उज्बेकिस्तान के वरुनी नामक स्थान पर हुआ था, लेकिन उस समय ख्वारिज्म कहा जाता था। तो इसीलिए आप जब भी इतिहास की कोई किताब पढ़ेंगे तो वहां पर ख्वारिज्म लिखा हुआ मिलेगा आपको। लेकिन ख्वारिज्म पुराना नाम, आधुनिक नाम है वहां का वरुनी। तो वहीं पे जन्म हुआ था किनका? अलबरूनी का। अलबरूनी का पूरा नाम अबू रेहान मोहम्मद अहमद अलबरूनी था। तो आपको ये यहाँ पे ध्यान रखना है इनका पूरा नाम, क्योंकि इसको एक बार एग्जाम में पूछा गया था। अबू रेहान मोहम्मद अहमद अलबरूनी। अलबरूनी प्रारंभ में ख्वारिज्म के शासक के यहाँ राजनयिक पद पर कार्य किया करते थे। देखिए, मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि इनका जन्म भी ख्वारिज्म में ही हुआ था, तो वहीं के जो शासक थे तो उन्हीं के यहाँ ये शुरुआत में काम करते थे। कौन? अलबरूनी। संभवतः 1016 ईस्वी में महमूद गजनवी के द्वारा ख्वारिज्म पर विजय प्राप्त की गई। उसी दौरान अलबरूनी से महमूद की मुलाकात हुई और अलबरूनी की प्रतिभा को देखकर महमूद उन्हें गजनी लाया। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। संभवतः 1016 ईस्वी, ये मैंने संभवतः इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि कुछ इतिहासकारों ने 1015, कुछ इतिहासकारों ने 1016, तो कुछ इतिहासकारों ने 1017 लिखा हुआ है, लेकिन मैंने यहाँ पे 1016 ईस्वी लिखा हुआ है। तो 1016 ईस्वी में क्या हुआ कि जो गजनी के शासक थे जिनका नाम था महमूद गजनवी, तो उन्होंने ख्वारिज्म पर विजय प्राप्त की थी। तो ख्वारिज्म के राजा को पराजित किया। उसी दौरान क्या हुआ था कि अलबरूनी से उनकी मुलाकात हुई, क्योंकि अलबरूनी ख्वारिज्म के जो शासक थे उन्हीं के यहाँ पर राजनयिक के पद पर काम किया करते थे। तो जब मुलाकात हुई तो अलबरूनी की जो प्रतिभा थी उसे देखकर महमूद बहुत चकित हो गया और उन्हें गजनी लाया था।
कुछ इतिहासकारों ने यहाँ पर लिखा है कि बंदी बना के लाया था। देखो, ऐसा कुछ भी नहीं है कि बंदी बना के लाया था, ये सिर्फ कहानियां हैं और कुछ नहीं है। उनकी प्रतिभा को देखकर प्रभावित हो गया था महमूद और इसीलिए गजनी लाया था और उन्हें शुरुआत में राज ज्योतिष के पद पर रखा हुआ था। ये भी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ क्योंकि मैंने इसको लिखा नहीं है। महमूद गजनवी के दरबार में अल उतबी, वैहाकी, फिरदौसी, उंसूरी रहते थे। उसी में अलबरूनी को शामिल किया गया था। जैसा कि मैं अभी आपको बता चुका हूं कि उन्हें शुरुआत में राज ज्योतिषी के पद पर रखा गया था। अलबरूनी महमूद गजनवी के साथ 1017 ईस्वी में भारत आए थे। तो आपको ये यहाँ पे याद रखना है कि 1017 ईस्वी में अलबरूनी भारत आए थे। 1017 से 1030 ईस्वी के मध्य में वह भारत में रहे तथा इसी दौरान अलबरूनी ने तहकीक ए हिंद ग्रंथ की रचना अरबी भाषा में की थी। तो यहाँ पे आपको क्या ध्यान रखना है कि 1017 से 1030 ईस्वी के दौरान भी भारत में रहे और इसी दौरान उन्होंने तहकीक ए हिंद ग्रंथ की रचना अरबी भाषा में की थी। अलबरूनी पहले मुस्लिम विद्वान थे जिन्होंने हिंदू ग्रंथों का अध्ययन किया। ये प्रश्न भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है, तो इसको आप विशेष तौर पर याद रखें। अलबरूनी पहले मुस्लिम विद्वान थे जिन्होंने हिंदू ग्रंथों का अध्ययन किया था। उससे पहले किसी भी मुस्लिम विद्वान ने हिंदू ग्रंथों का अध्ययन नहीं किया था। अलबरूनी के द्वारा लिखे गए तहकीक हिंद ग्रंथ को किताब उल हिन्द के नाम से भी जाना जाता है। तो आप तहकीक ए हिंद कहें या फिर किताब उल हिन्द कहें, एक ही ग्रंथ के ये दोनों नाम हैं। अलबरूनी का तहकीक ए हिंद, अभी तक तो मैं आपको पढ़ा रहा था अलबरूनी के बारे में। अब बात करते हैं कि तहकीक ए हिंद में क्या लिखा हुआ है। तहकीक ए हिंद में भारत के समाज एवं संस्कृति के बारे में विस्तार से चर्चा की गई है, जिसमें अच्छाई और बुराई दोनों का मिश्रण देखने को मिलता है। अलबरूनी ने भारत में रहकर कई स्थानों की यात्रा की और धर्म, समाज, रीति रिवाज, अंधविश्वास, पवित्र स्थानों आदि के बारे में विस्तार से वर्णन किया। अलबरूनी ने तहकीक हिंद में लिखा है कि भारतीय लोग स्वयं को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। उन्हें लगता है कि उनके जैसा देश पूरी दुनिया में नहीं है, लेकिन जब उनसे किसी घटना के बारे में पूछा जाता है तो वह कहानियां गढ़ने लगते हैं। उन्हें ना तो अपने राजाओं का इतिहास पता है और न ही किसी घटना का समय। तो देखो यहाँ पे अलबरूनी क्या कहना चाहते हैं। अलबरूनी कहना चाहते हैं कि भारतीय लोग स्वयं को सर्वश्रेष्ठ मानते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि उनके जैसा देश पूरे दुनिया में कोई देश ही नहीं है। लेकिन जब उनसे किसी घटना या फिर किसी राजा के बारे में पूछा जाता है तो वो कहानियां बनाने लगते हैं। उन्हें समय का, तारीख का कोई भी ज्ञान नहीं है। ये किसने कहा है? अलबरूनी ने अपने ग्रंथ में कहा है ये।
अलबरूनी ने आगे लिखा है कि जब दो ब्राह्मण बैठकर खाना खाते थे तो वह बीच में सफेद कपड़ा रख लेते थे ताकि एक दूसरे का शरीर आपस में न मिले। हालांकि अब तो ऐसा कोई ब्राह्मणों में रीति रिवाज नहीं है, लेकिन उस समय होता होगा। तो यहाँ पर अलबरूनी का कहना है कि जब दो ब्राह्मण बैठ के खाना खाते थे तो बीच में एक सफेद कपड़ा रख लिया जाता था ताकि शरीर है वो आपस में न मिले। देखो, हमारे देश में कई तरह की प्रथाएं शुरू हुई, खत्म हुई, तो हो सकता है कि उस दौरान ये प्रथा हो कि आपस में बैठ के जब खाना खाएं तो बीच में थोड़ा दूरी बना के रखें। अलबरूनी ने शूद्रों के बारे में लिखा है कि इनका जीवन बहुत दरिंदगी भरा होता था, जिसमें ग्वाले, चर्मकार, चांडाल, मछुआरे, तेली, धोबी, नाई, बढ़ई आदि का उल्लेख किया है। तो चलिए मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। देखिए, अलबरूनी ने अपने तहकीक ए हिंद ग्रंथ में लिखा है कि शूद्रों का जीवन बहुत दरिंदगी भरा होता था। इन्हें शिक्षा का अधिकार नहीं था, इन्हें मंदिर में जाने का भी अधिकार नहीं था। अगर कोई धोखे से शिक्षा प्राप्त करने की कोशिश करता था तो उसकी जीभ काट ली जाती थी। ग्वाले, इनका काम था दूसरों की गाय और भैंसों की सेवा करना। चर्मकार क्या करते थे, ये मरी हुई गाय और भैंसों की खाल निकालकर उनके जूते बनाते थे। चांडाल ये गांव के बाहर रहते थे और इनको अछूत लिखा गया है कि इनको कोई टच नहीं कर सकता था। और जब भी ये गांव में आते थे तो इन्हें कुछ शोर शराबा करके आना होता था ताकि गांव के लोग जान जाएं कि चांडाल गांव में आ रहे हैं। इस तरह की बातें तहकीक हिंद में लिखी हुई हैं। अगर आप पढ़ना चाहें तो नीचे लिंक दी गई है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर कमेंट बॉक्स में, तो वहां से जाके आप Download कर सकते हो और पढ़ भी सकते हो। अलबरूनी की मृत्यु 31 दिसंबर 1048 या फिर 1050 ईस्वी को गजनी अफगानिस्तान में हुई थी। आपको ये यहाँ पर ध्यान रखना है कि अलबरूनी की मृत्यु 13 दिसंबर 1048 या फिर 1050, क्योंकि इतिहासकारों ने 1048 भी लिखा है, 1050 भी लिखा है। तो 1048 या फिर 1050 ईस्वी को गजनी अफगानिस्तान में हुई थी। तो आपको क्या याद रखना है, जितना इस वीडियो में मैंने हाईलाइट किया हुआ है ये आपको याद रखना है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। और अगर आपको वीडियो ये समझ में ना आया हो तो आप इसको दोबारा तिबारा जितनी बार चाहें उतनी बार देख सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और अगर आपका कोई सवाल है तो कमेंट करके आप मुझसे पूछ सकते हो।